7 साल की एक बच्ची दादी के साथ जंगल गई,
वहां ऐसा कुछ हुआ जिस पर कोई विश्वास नहीं कर सकता।
लेकिन जब उसकी बात को माना तो लोग भी हैरान रह गए।
दरअसल जंगल में भगवान शिव का एक शिवलिंग मिला।
कहा जा रहा है कि बच्ची को खुद शिव ने दर्शन देकर ये बताया।
पूरी कहानी क्या है, ये रिपोर्ट देखिए।
भगवान शिव की महिमा अपार, नंदिनी को शिव ने दिए दर्शन। शिव बता गए अपना पता। जंगल में मिला शिव परिवार, जहां पानी नहीं वहां गंगा की धार। घना जंगल, अंधेरे को भेदते हुई एक रोशनी और सामने भगवान शिव। 8 साल की नंदिनी को साक्षात भगवान शिव ने दर्शन दिए।
क्या दिखे?
शिवलिंग।
तो किसको बताई बेटा आके?
दादी को।
तो ये वो बच्ची है, थोड़ी सी डरी सहमी है, लेकिन इसने ये बताया कि यहाँ पर वो बोड़ा खोदने आई थी और उसे एक तेज़ रोशनी दिखी और जब इसने घर जाकर अपने घर में लोगों को बताया तो घर वालों ने जब वहाँ पर देखा तो वहाँ पर शिवलिंग निकला।
सावन का महीना था। नंदिनी अपनी दादी के साथ जंगल गई थी। दादी जंगल में बोड़ा खोद रही थी, उधर नंदिनी जंगल में खेल रही थी। इस दौरान नंदिनी को एक तेज रोशनी दिखाई दी। कहा जा रहा है कि नंदिनी को भगवान शिव ने दर्शन दिए। इसके बाद नंदिनी ने इसकी जानकारी ग्रामीणों को दी, जिसके बाद लोगों को जंगल में एक शिवलिंग मिला। उसके आसपास नंदी और भगवान गणेश की मूर्ति भी थी।
बच्ची पहले हम लोग बताई गांव में, मतलब सूर्य टाइप की दिखाई दी और भोले बाबा नाच रहे थे इसके नज़र में। उसकी दादी आई, फिर देखी उसको शिवलिंग दिखाई दिया। जैसे शिवलिंग दिखाई दिया मतलब उन लोग बोड़ा निकालने मतलब गांव में बताए ऐसा ऐसा हो गया, जब वो पास शिवलिंग निकला है। गांव में ज़्यादातर विश्वास तो नहीं करते हैं अभी। फिर कई जन देखने आए भक्त लोग, फिर ठीक है शिवलिंग छोटा सा था, ज़्यादातर उसको घर में ले जाने के तरीका था, उन लोग उठा नहीं पाए। जहाँ जगह उसी जगह शिवलिंग है। फिर हम लोग देखें।
ये मढ़ानार गांव है जो कोंडागांव जिला मुख्यालय से 15 किलोमीटर दूर पर है। पूरे जंगल में दूर दूर तक पानी नहीं, लेकिन भगवान शिव का पानी की धारा अभिषेक कर रही है। ग्रामीण इसे मां गंगा के रूप में पूजते हैं।
साथ देख सकते हैं कि सारी जगह पर सूखा पानी की कमी है। ये ऊपर की दीवार जो है पूरी सूखी हुई है, उसके बावजूद ये पता नहीं कहाँ से ये पानी सीधा शिव जी की जटा पर गिर रही है। हालांकि ग्रामीणों ने यहाँ पर रुई की बत्ती लगाई हुई है ताकि यहाँ पर किसी प्रकार का नुकसान ना हो, पर यह है कि ये पानी को नहीं रोक पाए हैं और पानी अपने आप गिर रही है।
ग्रामीणों का कहना है कि यहां मां पार्वती और भगवान राम की मूर्ति भी हो सकती है। सवाल ये कि यहां शिवलिंग कैसे आया? इतिहासकार घनश्याम सिंह का कहना है कि ये शोध का विषय है।
तराश करके बना करके स्थापित किया हुआ तो नहीं लग रहा है। ये प्राकृतिक रूप से शिवलिंग का आकार लिए हुए पत्थर है।
और स्वयंभू शिवलिंग कहा जा सकता है इसको।
फिलहाल जंगल में शिवलिंग मिलने के बाद ग्रामीण यहां पूजा करने लगे हैं। शिवलिंग तक पहुंचने के लिए रास्ता बना दिया गया है। शिवरात्रि पर पूरा गांव पूजा करने के लिए यहां पहुंचा। कभी इस गांव को नक्सलियों का गढ़ माना जाता था, लेकिन अब लोग यहां बिना डरे पूजा करने के लिए जाते हैं। कोंडागांव से विवेक श्रीवास्तव, News18।
तो 5 के आज में इतना ही, लेकिन अपने राज्य और अपने शहर की तमाम खबरें जानने के लिए आप देखते रहिए News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh. नमस्कार।